हेलो, नमस्कार दोस्तों, मैं संजीव स्वागत करता हूं अपना YouTube channel coin media में। दोस्तों, जैसे आज आपने थंबनेल देख लिया होगा, ये आपके सवाल जवाब वाली वीडियो है। जिन जिन लोगों ने सवाल पूछे थे इस वीडियो में से, उनमें से पांच लक्की विनर का जवाब दिए जा रहे हैं इसमें। देखिए, शायद आपने भी सवाल पूछा है तो आपका इसमें जवाब आ गया है, और दोस्तों नहीं भी आया है कोई बात नहीं, आप इसी वीडियो के नीचे हैशटैग coinhubindia लिख के पूछ सकते हैं, आपके सवाल के जवाब दे दिया जाएगा अगर आप पाँच लक्की विनर में आते हैं तो। जैसे इन लोगों ने बिल्कुल सही लिखा था दोस्तों, आप भी बिल्कुल सही लिखना और एक ही सवाल पूछना, ठीक है, फुल डिटेल इंफॉर्मेशन के साथ। तो दोस्तों देखिए, पांच इसमें सवालों के जवाब देने वाला हूं और काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाएगी आपके लिए ये वीडियो, क्योंकि इसमें बहुत अच्छे अच्छे सवाल पूछे हैं इन लोगों ने, जो रेयर वैरायटी के कॉइन और नोट आते हैं उसके जवाब दिए जाएंगे इसमें, ठीक है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, पहला सवाल किसने पूछा है। तो दोस्तों पहला सवाल पूछा है स्वप्निल जी ने, स्वप्निल भागवत जी ने, hashtag coin media. Sir one rupees 2004 का क्रॉस वाला इनके पास कॉइन है और दोस्तों उसमें 11 क्लॉक डाई रोटेट एरर है, ठीक है। तो ये डबल Rare coin हो गया है, 2004 के क्रॉस वाले वैसी रेयर कैटेगरी के कॉइन है और इनके पास एक क्लॉक एरर भी है 11 क्लॉक, तो वो डबल रेयर कैटेगरी का कॉइन हो गया। ये आप देख सकते हैं, इनके पास ये कॉइन है। ये कॉइन यूएनसी में वैल्यू रखता है 800 से 1000 रुपये के बीच में, ठीक है। और इनके पास 11 क्लॉक एरर भी है, तो इसकी वैल्यू चली जाती है 1500 से 1800 के बीच में, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपको वैल्यू इसकी पता लग गई होगी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कवर करते हैं, किसका है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है दीपक गुप्ता जी ने, हैशटैग coinhubindia. हाय सर, मुझे प्लीज़ बताइए पाँच रुपये का जो फॉरेन Moscow Mint है उसमें कौन सा ईयर का कलेक्ट करना है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि काफ़ी सारे कमेंट मेरे पास इसी के ऊपर आ रहे हैं। ये अब मैं क्या बोलूँ, कई यूट्यूबर इससे बड़े बड़े नाम हो जाते हैं इनके, ये बस फेक वीडियो बनाना जो शुरू हो जाते हैं ना, उससे बहुत दुख होता है दोस्तों। आम जनता को बेवकूफ़ बनाते हैं ऐसे यूट्यूबर। तो ठीक है, मैं आपको थोड़ा इसमें डिटेल इन्फॉर्मेशन में बताता हूँ। आपने सवाल पूछा है तो मैं इस पर वीडियो वैसे बनाता नहीं हूँ मैं, ना मेरे को फेक वीडियो बनाना पसंद है। तो देखिए, आपके पास ये कॉइन होगा फाइव रुपीज़ उन्नीस सौ निन्यानवे Moscow Mint के माध्यम से बता रहा हूँ मैं आपको। इसके मेटल की बात करें तो कॉपर निकल है, वेट की बात करें तो नौ ग्राम का है, साइज़ इसका तेईस एम एम है, थिकनेस इसकी तीन एम एम है, शेप इसकी राउंड है। भारत के चारों मिनटों में आए थे, बम्बई, हैदराबाद, कलकत्ता, नोएडा, ठीक है। एक इसमें Moscow Mint आई है, उन्नीस सौ बानवे से शुरू हुए थे ऐसे प्रकाश में आना कॉइन, 2004 तक आए हैं, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको बताया, इसमें 2004 का हैदराबाद मिंट रेयर है, तो वो रेयर है दोस्तों, ठीक है।
और इसमें स्केयर भी है 2004 का कोलकाता मिंट का, ठीक है ना। बाकी जो भी है सब नॉर्मल कैटेगरी के हैं, ए टू जेड सारे कॉइन नॉर्मल हैं सारे मिंट से, ठीक है। Moscow Mint ने काम किया है 1999 और 2000 में, ठीक है। और इसमें ये करोड़ों की तादाद में ये कॉइन छपे थे। पहले आप लोग अपने दिमाग से ये निकाल दीजिए बिल्कुल कि ये कॉइन रेयर कैटेगरी के हैं, ये स्केर्स कैटेगरी में भी नहीं है, ये नॉर्मल है एकदम कॉइन, ठीक है दोस्तों। वैल्यू इसकी वही है यूएनसी में ज़्यादा से ज़्यादा सात रुपये आठ रुपये तक, ठीक है। और जो ऐसे फेक वीडियो बनाता है दो हज़ार रुपये, उन्नीस सौ रुपये, तीन हज़ार रुपये मिल रहे हैं इसके, वो सब बेकार की फजूल बातें हैं। मैं आपको नहीं बोलूँगा कभी Moscow Mint का आप कलेक्ट करें आप अपने भविष्य के लिए, ठीक है ना। ये फेक वीडियो है जो भी बनाते हैं, और आप उन्हीं लोगों से प्लीज़ ये पूछिए कि आपके पास Moscow Mint ऑलरेडी होंगे कई लोगों के पास, आप उसको पूछो ये मेरे से ख़रीदेगा क्या, वो नहीं ख़रीदेगा आपसे, ठीक है ना। वो फेक वीडियो बस व्यूज़ बढ़ाते हैं कि लोग उनकी पब्लिक उनकी वीडियो देखें और वो ज़्यादा पॉपुलर होएँ, ठीक है ना दोस्तों। फेक वीडियो बनाने वाले बहुत है यूट्यूब पे। अब ये बड़े बड़े चैनल जो ले लेके बैठे हुए हैं, अब इन्होंने भी फेक वीडियो बनाना शुरू कर दिया है, क्योंकि मैं कईयों का नाम नहीं लूँगा, मगर मैं आपको बता रहा हूँ आप उनकी वीडियो देख रहे हैं, वो फेक वीडियो बना रहे हैं, ठीक है दोस्तों। आप मेरे थंबनेल पे देखेंगे जो मैं कॉइन दिखाता हूँ वही होता है, मैं औरों की तरह नहीं आपको दिखा रहा हूँ ये कॉइन और अंदर दिखाऊंगा कॉइन सेट, ठीक है ना। ये सब बकवास वीडियो बनाते हैं, आगे कुछ छापेंगे बस यूट्यूब। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कवर करते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है अजरुद्दीन जी ने, हैश टैग coin India, sir मेरे पास पचास पैसे का कॉइन है, दोनों तरफ दोनों तरफ लाइन है, इसकी जानकारी चाहिए कितने का है। तो ठीक है मैं आपको बता रहा हूँ, एक बार आप देखिए दोस्तों। इन्होंने मेरे को व्हाट्सएप पे इसकी पिक शेयर की थी तो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। देखिए आपके पास पचास पैसे का ये कॉइन होगा, ठीक है। ये आप देख सकते हैं, एक तरफ भारत इंडिया लिखा है, दूसरी तरफ पचास पैसे लिखा है, ठीक है ना। मगर इनके जो कॉइन है वो दोनों तरफ भारत इंडिया लिखा है। दोस्तों ये कॉइन आप देख सकते हैं, ये इनके पास है और ये कॉइन रेयर कैटेगरी का कॉइन है, ठीक है। ये यूएनसी में होता तो इसकी वैल्यू जाती बारह सौ से पंद्रह सौ रुपये। अभी ये कंडीशन इसकी यूज़ में है, घिसा हुआ कॉइन है, ठीक है, यूएनसी नहीं है कहीं से भी, तो ये फाइन कंडीशन में गिना जाएगा और इसकी वैल्यू इस टाइम है पाँच सौ से आठ सौ रुपये के बीच में, ठीक है।
और आपको ये सेल करना है तो ये मैं अपने कलेक्शन के लिए आपसे ख़रीदना चाहूँगा, आपको बेचना है तो बता देना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कवर करते हैं किसका है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है ट्रैवल इंडिया विथ निशान जी ने, हैश टैग मीडिया सर मेरे पास पाँच रुपये का कोलकाता मिंट उन्नीस सौ चौरासी, पाँच पैसे का कोलकाता मिंट उन्नीस सौ चौरासी की वैल्यू इन्हें जाननी है, वैल्यू बड़ी है या अभी भी वही है। तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा ये कॉइन। आपके पास निशान जी ये पाँच पैसे का कॉइन होगा, ठीक है। और दोस्तों आप सबको बताना चाहूँगा ये रेयर कैटेगरी का पाँच पैसे का कॉइन है उन्नीस सौ चौरासी का कोलकाता मिंट का, ठीक है। आप देख सकते हैं इसको। तो दोस्तों इसके मेटल की बात करें तो एल्युमिनियम मैग्नीशियम है और इसका वेट की बात करें तो 1.3 ग्राम का है, साइज़ इसका है 22 एम एम, थिकनेस इसकी है 1.5 एम एम, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों इस मेटल में सिर्फ और सिर्फ उन्नीस सौ चौरासी में कैलकाटा मिंट की तरफ से ये कॉइन आए थे। काफ़ी मिंटेज लो है इसकी, काफ़ी कॉइन कम छपे हैं ये, तभी ये रेयर कैटेगरी का कॉइन है। आज की डेट में इसकी यूएनसी में वैल्यू जाती है तीन हज़ार से बत्तीस सौ रुपये के बीच में, ठीक है। अगर कॉइन घिसा हुआ है तो वैल्यू बिल्कुल कम हो जाएगी और काफ़ी लो हो जाएगी। इसकी मैं आपको बता देता हूँ, वेनीफाइन में रहेगी बाईस सौ से पच्चीस सौ के बीच में, फाइन कंडीशन में जाएगी पाँच सौ से एक बारह सौ के बीच में, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कवर करते हैं किसका है। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है शाफत अंसारी जी ने, हैश टैग India सर मेरे पास वन रुपीज़ का नोट है इनके पास i.g patel का 1969 की वैल्यू जानना चाहते हैं तो ठीक है मैं आपको बता रहा हूँ। ये देखिए आपके पास ये नोट होगा। दोस्तों i.g patel जी का जो शासनकाल था उसमें दो नोट छपे थे, i.g patel थे गवर्नर, तो ये आप देख सकते हैं पहला नोट है ये। दूसरे नोट आए थे दोस्तों i.g patel ही थे, ये गांधी सीरीज़ वाले नोट थे ये। अगर आपके पास गांधी सीरीज़ की नोट की गड्डी है तो वो मैं अपने कलेक्शन के लिए लेना चाहूँगा, और आपको पास गांधी का सिंगल नोट है वो मुझे नहीं चाहिए अपने कलेक्शन के लिए। मैं आपको इसकी वैल्यू बता देता हूँ आज क्या चल रही है। अगर आपके पास i.g patel के जो सिंगल वाले नोट आते हैं यूएनसी में इसके डेढ़ सौ रुपये आपको मिल सकते हैं एक नोट के, ठीक है। और सिंपल वाले इस नोट की कीमत यूएनसी में जाती है पचास रुपये तक, ठीक है। अगर ये नोट की आपके पास गड्डी है उस गड्डी की वैल्यू रहेगी तीन हज़ार से चार हज़ार रुपये के बीच में, और गांधी जी की जो गड्डी है उसकी वैल्यू रहेगी पाँच हज़ार तक, ठीक है दोस्तों। अच्छी कंडीशन में है गड्डी तो छः हज़ार भी वैल्यू हो सकती है। तो दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल पर लाइक करके वीडियो भी लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना, बेल नोटिफिकेशन और ज़रूर करना। जो भी मैं ऐसे वीडियो इम्पोर्टेंट वीडियो आपके लिए बनाता हूँ तो वो आप तक सबसे पहले पहुँचे, ठीक है दोस्तों।
और ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो आप शेयर करिए और जो गलत आपको इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं उनके, उनसे बचें, ठीक है? उनके चैनल को अनसब्सक्राइब करें और उनकी वीडियो ना देखा करें, क्योंकि वो सिर्फ़ और सिर्फ एक वीडियो बनाते हैं। आपके लिए जो ये दीपक जी ने सवाल पूछा था फाइव रुपीज़ का Moscow Mint का, तो आप उन जिनसे, जिन पे चैनल पे देखिए प्लीज़ आप उनको पूछिए ये आपसे वो ख़रीदेंगे, ठीक है? तो मैं आपसे ये बोलना चाहूँगा ऐसी वीडियो ना देखा करें। कोई आपके पास अच्छा सवाल है तो वो पूछा करें। तो दोस्तों आप में से किसके भी सवाल नहीं आए तो आप दोबारा इस वीडियो के नीचे कमेंट कर देना, हैश टैग coinhubindia लिख के आपके सवाल ज़रूर ज़रूर वीडियो में आएंगे, अगर आप सही से लिखेंगे और एक ही सवाल पूछेंगे तो, ठीक है ना। फुल इन्फॉर्मेशन के साथ एक सवाल पूछना ज़रूर आएगा। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। Okay bye, take care.